Androclonal variation के बारे में देखते हैं। ये एंथर कल्चर के माध्यम से जो नए प्लांटलेट्स या प्रोजेनी तैयार होते हैं उनमें जो वेरिएशन आ जाते हैं, कभी-कभी दिखाई देने लगते हैं, वे ही Androclonal variation कहलाते हैं। ठीक है, यहाँ पर एंड्रो शब्द किसके लिए होता है? एंड्रोशियम के लिए उपयोग होता है। ये देख रहे हैं आप, एंड्रोसियम। एंड्रोसियम यानी मेल पार्ट ऑफ फ्लावर होता है ये। तो male part of flower anther होता है, एंथर के अंदर पोलन बनते हैं। तो यहाँ पर हम एंथर को ही पूरा पूरा कल्चर करते हैं और उसमें से जो पौधे तैयार होते हैं, प्लांटलेट्स से तैयार होते हैं, अर्थात छोटे पौधे, प्रोजेनी यानी उसकी संतति। ठीक है, तो उनमें अगर कोई वेरिएशन दिखाई देता है, अगर किसी प्रकार का जेनेटिक चेंज के कारण वेरिएशन दिखाई देगा, ठीक है, तो उसको हम कहते हैं Androclonal variation. एंड्रो शब्द है एंड्रोसियम से आया है, यानी मेल पार्ट ऑफ फ्लावर। ठीक है, और जो क्लोनल यानी क्लोनिंग यानी टिश्यू कल्चर। तो एंथर कल्चर भी टिश्यू कल्चर जैसा ही होता है, जिसमें हम एंथर को एज एक्सप्लांट लेते हैं, जिसको हम बाद में कल्चर करके कैलस बनाते हैं और उससे ऑर्गेनोजेनेसिस या रीजनरेशन के माध्यम से नया पौधा तैयार करते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। उसके बाद देखते हैं राइस में एंथर कल्चर के माध्यम से नई वैरायटी विकसित हो रही हैं। ठीक है, नई वैरायटी मतलब नए नए करेक्टर का अध्ययन किया जा रहा है, जिससे कुछ खास क्वालिटी वाले नई वैरायटी भी डेवलप की जा रही हैं। ठीक है, तो Androclonal variation का भी महत्व क्रॉप इम्प्रूवमेंट में ही है और ठीक है, क्रॉप इम्प्रूवमेंट में ही है और ज़्यादातर एक स्टडी राइस प्लांट में हुई है। ठीक, तो एंथर कल्चर में मियोसिस के बाद जो बने कोशिकाएं ही ये बनाती हैं, तो इससे हमको जो पौधा मिलता है कैसा मिलता है, हैप्लॉइड प्लांट्स विकसित होते हैं। इनका उपयोग प्लांट ब्रीडिंग में किया जाता है। ठीक, तो एंथर कल्चर में हमको हैप्लॉइड प्लांट मिलते हैं। कई बार हम इन हैप्लॉइड प्लांट को डबल्ड कर देते हैं। कैसे? हैप्लॉइड कोशिकाएं जो मिली उनको हमने कल्चर किया और उसमें हमने कॉल्चिसिन से ट्रीटमेंट करके उसके जीनोम की संख्या को डबल कर दिया। उसके प्रोसेस को आगे हम देखेंगे। तो कुछ सोमा Androclonal variation राइस में देखने को मिल रहे हैं, उसको हम देख लेते हैं। ठीक है, जैसे शॉर्ट ग्रोथ ड्यूरेशन, यानी जल्दी कम समय में फसल तैयार हो जाना, है ना, पूरा लाइफ साइकिल छोटा होगा। और सुपीरियर ग्रेन क्वालिटी, सुपीरियर यानी बेहतर ग्रेन यानी दाना जो है उसका ज़्यादा बेहतर क्वालिटी का। इंक्रीज्ड यानी बढ़ा हुआ ग्रेन यील्ड, यील्ड यानी पैदावार को बोलते हैं, उपज को, तो ज़्यादा ग्रेन का उपज होता है बढ़ा हुआ है। तो ये देखा गया है वेरिएशन, Androclonal variation में देखने को मिलता है। टिलर नंबर भी कभी-कभी बढ़ा हुआ या अलग-अलग वेरिएशन देखने को मिलता है। यील्डिंग में वेरिएशन मतलब उपज में, पैदावार में वेरिएशन देखने को मिला है Androclonal variation में एंथर कल्चर के दौरान। इसी तरीके से स्पाइकलेट स्टेरिलिटी में भी वेरिएशन देखने को मिला है। स्पाइकलेट स्टेरिलिटी यानी स्टेराइल होना मतलब वो छोटा होना, ठीक है। ठीक, तो इसको एक बार ओवरव्यू देख लेते हैं। जैसे प्लांट एंथर हमने लिया, एंथर कल्चर किया, रीजनरेशन से हमको नया पौधा मिलेगा तो वो हैप्लॉइड पौधा होगा, ठीक है। अब इस हैप्लॉइड पौधे को अगर हम फिर से, फिर से टिश्यू कल्चर में कल्चर करें तो कोशिकाएँ कैसी होंगी, हैप्लॉइड होंगी। और ठीक है, तो हैप्लॉइड प्लांट का हमने टिश्यू कल्चर किया, उसको कॉल्चिसिन ट्रीटमेंट करते हैं तो क्रोमोसोम डबल हो जाते हैं। कैसे? ठीक है, कॉल्चिसिन ट्रीटमेंट करने पर इस जैसे जो डबल कुछ डीएनए बना होता है उसमें वो अलग-अलग होना होता है स्पिंडल फाइबर के माध्यम से, परंतु स्पिंडल फाइबर के फंक्शन को ये डिस्टर्ब करता है, जिससे क्या होता है कि पूरा का पूरा क्रोमोसोम एक ही में कोशिका में रह जाता है, अर्थात जो डिवाइड होनी चाहिए कोशिका वो डिवाइड नहीं हुई, परंतु डीएनए डबल हुआ था। डीएनए रिप्लिकेशन जो एस फेज में होता है उसमें डबल हुआ था, जिसके कारण आ, क्या होती है कि कोशिका एक मिलेगी जो कि कैसी होगी, डबल्ड हो जाएगी, यानी डिप्लॉयड प्लांट्स हमको इसमें से मिलेंगे। तो इसको हम डबल्ड हैप्लॉइड्स भी कहते हैं, यानी हैप्लॉइड को ही जीनोम को डबल कर दिया गया है। तो ये घटना हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं कि एंथर कल्चर के दौरान ही हमको जो हैप्लॉइड कोशिकाएँ मिली हैं तो उन्हीं को हम डायरेक्ट डबल्ड कर दें, है ना। कॉल्चिसिन ट्रीटमेंट, कॉल्चिसिन एक केमिकल होता है जो कि कॉल्चिकम आटमनेल नामक पौधे से प्राप्त किया जाता है और ये स्पिंडल फाइबर की क्रियाविधि को डिस्टर्ब करता है, ठीक है, जिससे क्या होता है क्रोमोसोम अलग-अलग नहीं हो पाते कोशिका विभाजन के समय, और सारे के क्रोमोसोम एक ही कोशिका में रह जाते हैं, ठीक है। इसके माध्यम से कोई भी कोशिका में क्रोमोसोम संख्या डबल हो जाती है। तो कॉल्चिसिन का काफ़ी उपयोग किया जाता है क्रॉप इम्प्रूवमेंट में, ठीक है। तो ये डबल हैप्लॉइड से नाम याद रखेंगे, ये इसमें से डबल डेवलप होते हैं, डबल्ड हैप्लॉइड्स, यानी हैप्लॉइड यानी एक सिंगल जीनोम और उसको डबल किया गया कॉल्चिसिन ट्रीटमेंट के माध्यम से, ठीक है। तो ये क्या हो गया, डिप्लॉइड कोशिका की तरह हो गया, ठीक। तो ये सब होता है। तो ये बेसिक जानकारी थी, इसके बारे में और डिटेल इस वीडियो में नहीं देख रहे हैं।